आज हम पंडित चंद्रधर शर्मा गुलेरी द्वारा लिखी गई उनकी प्रसिद्ध कहानी Usne Kaha Tha पर चर्चा करेंगे। Usne Kaha Tha कहानी हिंदी कहानी साहित्य में अपना शीर्षस्थ स्थान रखती है। कहा यह भी जाता है कि इसे हिंदी की पहली कहानी का दर्जा दिया गया है। Usne Kaha Tha कहानी की पृष्ठभूमि युद्ध, द्वितीय विश्व युद्ध के ऊपर केंद्रित है। इस कहानी में चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी ने युद्ध, प्रेम और इस तरीके से उन्होंने लव और एडवेंचर दोनों को सम्मिलित करके इस कहानी का कथानक है उसको रचा है। यह कहानी गुलेरी जी की अमर कहानी है, या यूँ कह सकते हैं कि Usne Kaha Tha कहानी ने गुलेरी जी का नाम हिंदी कहानी जगत में अमर कर दिया है। किसी भी कहानी का परीक्षण कहानी तत्वों के आधार पर किया जाता है। हम Usne Kaha Tha कहानी का परीक्षण भी कहानी के मूलभूत छह तत्वों के आधार पर उसका परीक्षण करेंगे। सर्वप्रथम कथानक, तत्पश्चात कथोपकथन, उसके बाद पात्र एवं चरिचित्रण, फिर देश काल एवं वातावरण, फिर भाषा शैली और उद्देश्य। इस प्रकार छह तत्वों के आधार पर किसी कहानी की समीक्षा की जाती है। हम Usne Kaha Tha कहानी में सर्वप्रथम हम उसके कथानक के रूप को देखेंगे। Usne Kaha Tha कहानी का कथानक मोटे तौर पर तीन भागों में विभाजित है। पहला भाग उसका अमृतसर से संपर्क रखता है, दूसरा भाग युद्ध भूमि से और तीसरा भाग उसका सूबेदार हजारा सिंह के घर में घटित होता है। कहानी में सर्वप्रथम अमृतसर का भीड़ भरा बाजार बताया जाता है, जो कहानी के कथानक का एक प्रकार से आरंभ, आरंभ है। अमृतसर के बाजार में एक लड़का एक लड़की टकराते हैं, जो कि अपने लड़का अपने मामा के लिए उनके केश धोने के लिए दही लेने के लिए जाता है और लड़की रसोई के लिए बेड़ई लेने के लिए जाती है। यहाँ दोनों टकराते हैं।
बालपन का रूप है। दोनों में यहाँ संवाद होता है। लड़का लड़के का परिचय होता है और परिचय में लड़का लड़के से पूछता है कि तेरे घर कहाँ है? वह घर मगरे में बताती है और इस तरीके से दोनों में बातचीत होती है। फिर लड़का लड़के से पूछता है कि तेरी कुड़माई हो गई तो वह धत्त करके भाग जाती है। इस प्रकार से गाय बगाए उनकी मुलाकात कभी किसी दुकान पर, कभी किसी दुकान पर होती रहती है और लड़का यही प्रश्न उससे बार बार करता है। एक रोज लड़की जवाब देती है कि हाँ उसकी कुड़माई हो गई है। लड़की का यह जवाब लड़के को भीतर तक, लड़के को उदासीन बना जाता है और लड़का फिर वहाँ से बड़े बेतरतीब ढंग से भागता हुआ घर तरफ़ जाता है। एक प्रकार से उसका मन उचड़ जाता है। फिर कहानी के दूसरे भाग का प्रारंभ होता है, जहाँ युद्ध भूमि का दृश्य है और जहाँ वह लड़का लहना सिंह के नाम से युद्ध भूमि पर डटा हुआ है। उसके साथ उसके सूबेदार हजारा सिंह है और सूबेदार हजार सिंह का बेटा बोधा युद्ध भूमि के अंदर है। यहाँ द्वितीय विश्व युद्ध का परिदृश्य सामने आता है और खंडकों के अंतर्गत ये लोग अपना समय गुजारते हैं। आज बड़ी विकट स्थिति आ गई है कि हजारा सिंह का जो लड़का है बोधा सिंह, वो बहुत बीमार हो गया है और उसको, उसकी देखभाल लहना सिंह करता है और लहना सिंह उसको अधिक ठंड होने के कारण उसको अपने कपड़े भी उसको पहनने के लिए देता है। इस प्रकार वहाँ पर युद्ध का एक वातावरण तैयार होता है और उस वातावरण के भीतर तरह तरह की शंकाएँ, आशंकाएँ जन्म लेती रहती है, क्योंकि कभी ऐसा लगता है कि जर्मन सैनिक आ रहे हैं तो कभी ऐसा लगता है कि इन खंडकों के अंतर्गत अभी गोलीबारी हो जाएगी। इस प्रकार के परिदृश्य और शरीर को कम कपा देने वाली ठंड, ये दोनों प्रकार की बातें इस कथानक में नया रंग भरती है। फिर बोधा सिंह की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब होती है और ख़राब होने के बाद आखिर में यह सूचना दी जाती है कि जर्मन सैनिक आ गए हैं, उनसे भिड़ने के लिए जाना है। लहना सिंह अपनी ज़िम्मेदारी को समझता है कि उसे बोधा सिंह की रक्षा करनी वह बीमार है, इसलिए वह उसी कर्तव्य भाव से बोधा सिंह की रक्षा के लिए वहाँ खड़ा रहता है और बाकी सबको वो वहाँ से लड़ने के लिए, जर्मन सैनिकों के विरुद्ध लड़ने के लिए भेज देता है।
और इस तरीके से वह युद्ध भूमि के अंतर्गत हजारा सिंह की जान भी बचाता है। हजारा सिंह की जान बचाने के बाद वो तीसरा परिदृश्य कहानी का आता है। इस कहानी के अंतर्गत जब ये प्रश्न खड़ा होता है कि उसने हजारा सिंह की जान क्यों बचाई, तब तीसरा परिदृश्य कहानी का सामने आता है कि जहाँ जब वे युद्ध भूमि के लिए निकलते हैं, जब उनका पलाटून युद्ध भूमि के लिए जाता है, तब हजारा सिंह लहना सिंह को कहता है कि सूबेदारनी तुझे बुला रही है। लहना सिंह सूबेदारनी के पास जाता है। सूबेदारनी उसे पहचान जाती है कि यही अमृतसर का वह बच्चा है जो बचपन में उसे अमृतसर के बाज़ार के अंतर्गत मिलता था। तो सूबेदारनी लहना सिंह को ज़िम्मेदारी देती है कि वह अपने प्राणपण से यह उसके सामने विचार रखे कि वह अब हमारे उसके पति की और उसके पुत्र की जान बचाएगा। वह सूबेदारनी को अपना वचन देता है और इस प्रकार से अपने प्राणों को गंवा करके वह सूबेदार हजारा सिंह और बोधा के जीवन की रक्षा करता है। इस तरीके से तीन भागों को संयुक्त रूप से जोड़कर घटनाक्रम के आधार पर समय को फैलाते हुए इस कहानी को रचा गया है। संक्षिप्त में इस कहानी के कथानक को हम ये कह सकते हैं कि इसमें लहना सिंह का जो चरित्र है, वह पूरे कथानक को थामे हुए है। वह अपने वचन का निर्वाह करता है और इस प्रकार से जो संपूर्ण कथानक है, वह कथानक युद्ध भूमि से लेकर बालपन की स्थिति से जुड़ते हुए अंत में सूबेदारनी के घर पर आकर के खत्म होता है और उस कथानक का जो पटाक्षेप है, वो लहना सिंह की मृत्यु से होता है। जैसा कि हमने Usne Kaha Kaha Tha कहानी के संबंध में अपने विचार व्यक्त किए हैं कि किसी भी कहानी को, उसकी कसौटी को कसने के लिए छह तत्वों की आवश्यकता होती है। तो कथानक के पश्चात दूसरा प्रमुख तत्व आता है कहानी में कथोपकथन। कथोपकथन अर्थात संवाद। संवाद के बल पर कोई कहानी आगे बढ़ती है। संवादों की उपस्थिति से कहानी में प्राण आ जाते हैं।
और इस तरीके से संवादों के ज़रिए न केवल कथानक आगे बढ़ता है, अपितु संवादों के आ जाने से कहानी में एक प्रकार की सच्चाई, एक प्रकार का आ, कहानी की गुणवत्ता में निखार आ जाता है। तो कहानी में संवादों का होना बहुत ज़रूरी है। Usne Kaha Tha कहानी में भी चंद्रधर शर्मा ने संवादों की रचनाएँ की हैं। संवादों के बारे में ये कहा जाता है कि जितने छोटे संवाद होंगे, कहानी उतनी ज़्यादा सार्थक और उतनी ज़्यादा अर्थ बोध कराने वाली कहानी होती है। छोटे संवादों से भाव प्रवणता ज़्यादा आ जाती है। संवादों के व्यक्त करने वाले चरित्र की कसावट सामने आती है और उसके साथ साथ जो अर्थवत्ता है वह भी स्पष्ट रूप से सामने आती है। Usne Kaha Tha कहानी में भी संवादों का छोटा रूप होना ये कहानी की बहुत बड़ी सार्थकता है। मैं Usne Kaha Tha कहानी के कतिपय छोटे संवादों को उदाहरण स्वरूप यहाँ प्रस्तुत करने जा रहा हूँ। तेरे घर कहाँ है? मगरे में। और तेरे माझे में। यहाँ कहाँ रहती है? अतर सिंह की बैठक में। वे मेरे मामा होते हैं। मैं भी मामा के यहाँ आया हूँ। उनका घर गुरु बाजार में है। इस संवाद में पारस्परिक परिचय की अनुगुंज हमें सुनाई पड़ती है और इस तरीके से एक प्रकार से लड़के लड़की के पास आने का भाव यहाँ स्पष्ट होता है, जो बीज रूप में कहानी के विकास करने में सहायक सिद्ध होता है। ये एक दूसरे से एक तात्कालिक रूप से पूछे जाने वाला एक छोटा सा परिचय है, जिसका विकास आगे चल करके संपूर्ण कहानी में दिखाई पड़ता है। इस प्रकार से गुलेरी जी ने यहाँ छोटे-छोटे संवादों के माध्यम से एक प्रकार से कहानी के इतने विशाल कैनवास को बचा लिया है कि जिसकी वजह से ये कहानी बड़ी होने से बच गई है। इस प्रकार पारस्परिक संवादों के माध्यम से परिचय दिखा करके और गुलेरी जी ने अपने कथानक के स्वरूप को यहाँ रचा है। हम देखते हैं कि कहानी में जितने छोटे कथोपकथन होंगे उतने ही कहानी में प्राणवत्ता निखर करके सामने आएगी।
इस प्रकार छोटे छोटे संवादों के माध्यम से Usne Kaha Tha कहानी की जो भूमि है वह तैयार की गई है और इन छोटे छोटे संवादों के माध्यम से कथानक के व्यापक कैनवास को समेटने की कोशिश रचनाकार ने की है। किसी भी कहानी को कसौटी पर कसने के लिए कहानी का तीसरा महत्वपूर्ण तत्व है चरित्र चित्रण। चरित्र चित्रण के अभाव में कोई भी कहानी अपना वास्तविक रूप नहीं ले पाएगी। चरित्र चित्रण अर्थात कहानी में नियोजित जो पात्र हैं, उन पात्रों का चरित्र चित्रण कहानी के अंतर्गत किया जाता है। वे पात्र कहानी की घटना को जीवंत बनाते हैं, वे पात्र कहानी के कथ्य को साकार बनाते हैं और वे पात्र कहानी के प्रयोजन को सिद्ध करते हैं। इसलिए कहानी में चरित्रों का होना बहुत ज़रूरी है। चरित्रों के माध्यम से ही पाठक किसी भी कहानी से तादाद में उपस्थित करते हैं। कहानी में मुख्य चरित्र लहना सिंह का है। Usne Kaha Tha कहानी का लहना सिंह केंद्रीय पात्र है। संपूर्ण कथानक लहना सिंह की धुरी पर होकर विघटित होता रहता है। लहना सिंह के रूप में उसके चरित्र का निर्वहन प्रारंभ में बाल्यावस्था से अमृतसर के बाजार से उसके चरित्र को आगे बढ़ाता है रचनाकार, और उसके बाद उसका जो चरित्र है वह चरित्र प्राण, वचन, कर्म और समर्पण के भाव से जुड़ता हुआ घटित होता रहता है। जहां बचपन में वह जिस लड़की से कुड़माई होने की बात करता है, वहां जब उसे पता चलता है कि लड़की की कुड़माई हो गई, तब वह एक तरीके से अपना आपा खो बैठता है, लेकिन फिर संयत होकर के वह मिलिट्री में चला जाता है।
और वहाँ राष्ट्र सेवा को अपना परम धर्म मानता है। वहाँ उसके बटालियन में सूबेदार हजारा सिंह होते हैं, जो कि लहना सिंह के समानांतर एक दूसरे चरित्र हैं। हजारा सिंह के बटालियन में लहना सिंह काम करता है और लहना सिंह हजारा सिंह के पुत्र बोधा सिंह की रक्षा में तैनात रहता है। यह उसके चरित्र का उत्सर्ग है कि एक तरफ़ राष्ट्रभूमि, मातृभूमि और युद्ध भूमि में प्राणपण से जुड़ना और दूसरी तरफ़ अपने साथ साथी बोधा सिंह की रक्षा के लिए तैनात होना और तीसरी तरफ़ जो उसके चरित्र का सबसे बड़ा पहलू है, वह पहलू है सूबेदारनी अर्थात सूबेदार हजारा सिंह की पत्नी को दिया हुआ वचन कि वह अपने प्राणपण से सूबेदार हजारा सिंह और उसके पुत्र की रक्षा करेगा, अर्थात उसकी गोद की भी रक्षा करेगा और उसके सुहाग की भी रक्षा करेगा। इस तरीके से Usne Kaha Tha कहानी का यह जो चरित्र है, यह चरित्र अपने आप में बड़ा संयत है, अपने आप में बड़ा एक जिसको कह सकते हैं कि संपूर्णता को लिए हुए चरित्र है कि जिस लड़की को वह अमृतसर के बाजार में बचपन में देखता है और जिससे कुड़माई की बात करता है, आगे चल करके वही लड़की सूबेदारनी के रूप में उसके सामने आती है, तब इस प्रकार के लोमहर्षक वातावरण के भीतर भी उसका संयत बने रहना और तनिक भी विचलित न होकर के समर्पण भाव से उसको वचन देना कि वह जीते जी उसके पति और उसके पुत्र की रक्षा करेगा। तो यहाँ Usne Kaha Tha कहानी में जो सर्वोत्कृष्ट चरित्र है वह लहना सिंह का चरित्र है, जो एक तरफ प्रेम में पगा पगा हुआ भी है, दूसरी तरफ युद्ध भूमि के अंतर्गत समर्पण भाव से उतराव भी है और तीसरी तरफ वो सूबेदारनी से वचनबद्ध होकर के अपने वचन का निर्वाह करने वाला एक चरित्र भी है। इस प्रकार चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने संपूर्ण चारित्रिक विशेषताओं के साथ लहना सिंह का चरित्र गढ़ा है और उसमें गंभीरता, उसमें चेतना, उसमें समर्पण और उसमें प्रेम और त्याग सभी प्रकार की उद्दाम भावनाओं को उसमें संजोया है। इसके अतिरिक्त इसमें और भी चरित्र हैं, जिसमें सूबेदार हजारा सिंह का चरित्र है। यह चरित्र सूबेदार का चरित्र है और ये कथावस्तु को घटनाक्रम में परिणित करने वाले चरित्र हैं। इसमें बोधा बोधा सिंह का भी चरित्र है, कुछ और गौण चरित्र हैं जो कहानी में झलकी दिखाते हैं और उसके बाद लुप्त हो जाते हैं। सूबेदारनी का जो चरित्र है, वह चरित्र सिर्फ़ अमृतसर के अंतर्गत एक लघु छोटी बच्ची के रूप में आता है और उसके बाद में बोधा की माँ और सूबेदार हजारा सिंह की पत्नी के रूप में आता है। एक तरफ़ उस चरित्र के अंतर्गत बचपन का उस लड़के के साथ एक रिश्ते का भाव, हल्का सा भाव उस चरित्र के अंतर्गत है तो दूसरी ओर उसमें दृढ़ता है कि वह लहना सिंह के सम्मुख उससे अपने सुहाग और अपने गोद की मांग करती है। इस प्रकार से इस कहानी के अंतर्गत जो चरित्र चित्रण निरूपित किए गए हैं, उनमें एक प्रकार से रागात्मकता है, एक प्रकार से गंभीरता है। कथानक को आगे बढ़ाने की उनमें खूबियाँ हैं और ये समस्त चरित्र जो इस कहानी के अंतर्गत आते हैं, ये कहानी के संपूर्ण कैनवास को रचने में मददगार साबित होते हैं। कहानी तत्वों के आधार पर समीक्षा के लिए अब हम चौथा तत्व लेते हैं, देश काल और वातावरण। कोई भी कहानी देश काल और वातावरण की परिकल्पना के बगैर कहानी नहीं हो सकती। कहानी कब की है? कहानी का परिवेश क्या है? कहानी का आधार क्या है? कहानी कहाँ घटती है? कहानी का समय क्या है? इन सारी चीज़ों की जब तक पुष्टि कहानी के अंतर्गत नहीं होती, तब तक कहानी कहानी कला के रूप में मान्य नहीं की जा सकती। चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने अपने कहानी लेखन की शुरुआत में ही इस तत्व को ध्यान में रखा और Usne Kaha Tha कहानी में देश काल और परिस्थिति या देश काल और वातावरण का संपूर्ण रूप से निर्वाह किया। कहानी के अंतर्गत तीन प्रकार के वातावरण परिलक्षित होते हैं। पहले वातावरण में अमृतसर का बाजार है, जहाँ जहाँ लड़के और लड़की मिलते हैं, एक दूसरे से बतियाते हैं। उस बाजार में चहल पहल के वातावरण को भी कहानी के अंतर्गत रचनाकार ने रखा है। उसमें जो बम्बू काटे अर्थात जो तांगे वाले हैं, उन तांगे वालों की आवाज़ें, उन तांगे वालों का शोर शराबा, इसको भी कहानी में स्थान दिया है। कहानी के दूसरे भाग में युद्ध भूमि का वातावरण परिलक्षित होता है। युद्ध भूमि के वातावरण को कहानीकार ने बड़ा जीवंत बनाया है, या यह कह सकते हैं कि युद्ध भूमि को वातावरण, युद्ध भूमि के वातावरण से पाठक इतना ज़्यादा प्रभावित होता है कि वह स्वयं को भी मानो उस युद्ध भूमि में खड़ा हुआ पाता है। यह पर्यावरण की सच्चाई है। इसके बाद तीसरा जो वातावरण है, वो वातावरण सूबेदार हजारा सिंह की, के घर का है, जहाँ कहानी का केंद्रीय चरित्र लहना सिंह पहुँचता है और जहाँ सूबेदारनी से उसकी बात होती है। इस प्रकार कहानी को संपूर्ण देश काल को ध्यान में रखते हुए कहानी का विभाजन किया गया है और द्वितीय विश्व युद्ध के आधार पर इस कहानी को रचा गया है। इस कहानी में देश काल और वातावरण का संपूर्ण ख्याल रखा गया है। इस नाते भी यह कहानी अपना विशिष्ट स्थान रखती है। Usne Kaha Tha कहानी की समीक्षा के लिए जो अगला तत्व हम ले रहे हैं वह है भाषा शैली। किसी भी कहानी में, किसी भी कहानी की रचना में भाषा और शैली का होना बहुत आवश्यक है।
भाषा ही एक ऐसा माध्यम है जो संपूर्ण कहानी के कथा वस्तु को, उसमें आए हुए चरित्रों को, उसमें समाहित देश काल परिस्थिति को और उसमें आने वाले संवादों को, सभी को सही रूप में ढालने वाली भाषा होती है। भाषा और शैली का, की पारस्परिकता ही किसी कहानी को, उसके अभिलेखन को, उसकी अभिव्यंजना शक्ति को उभारने में सहायक होती है। क्योंकि इस कहानी का कैनवास अमृतसर में घटित होता है युद्ध भूमि में घटित होता है, इसलिए अमृतसर के बाज़ार में या अमृतसर की भूमि में जो बोले वाले, बोले जाने वाले देश शब्द हैं, जैसे तेरी कुड़माई हो गई, ऐसे शब्द हैं, धत्त कह करके उस लड़की का भाग जाना ऐसे शब्द हैं। ये वहाँ के तांगे वालों की जो भाषा है, उन भाषाओं को उसी प्रकार से संयोजित कर देने से वह कहानी वास्तविकता के बहुत समीप आ जाती है। इसलिए जिस क्षेत्र की कहानी है, उस क्षेत्र की भाषा का ज्ञान यदि कहानीकार के अंतर्गत नहीं होगा तो कहानी बेईमान, बेनामी तो कहानी बेमानी होगी। इसी प्रकार युद्ध भूमि के अंतर्गत खंडकों में बोली जाने वाली भाषा, जो कि खास तौर पर लड़ाई के दरमियान बोली जाने वाली भाषा होती है, जिसमें सांकेतिकता होती है, जिसमें शब्दों का सिर्फ़ बोध ही बताया जाता है, पूरी बात नहीं की जाती। इस प्रकार की भाषा का ज्ञान भी कहानीकार के अंतर्गत होना चाहिए, क्योंकि वह उस भूमि से जुड़ रहा है। गुलेरी जी ने उस प्रकार की भाषा का पूरा पूरा ध्यान रखा है। साथ ही जब ऐसा वातावरण के अंतर्गत रात होती है और रात में जब चंद्रमा अभिद्युत होता है तो चंद्रमा का जो स्वरूप है, वह स्वरूप किस प्रकार से वहाँ भाषित हो रहा है, इसको भी रचनाकार ने अपनी कहानी के अंतर्गत काव्यात्मक ढंग से निरूपित किया है। इसका उदाहरण हम यहाँ प्रस्तुत करते हैं। लड़ाई के समय चाँद निकल आया था, ऐसा चाँद जिसके प्रकाश में को संस्कृत कवियों का दिया हुआ क्षयी नाम सार्थक होता है और हवा ऐसी बह रही थी जैसे कि बाण भट्ट की भाषा में दंत विनोदोश्चार्य कहलाती है।
इस प्रकार चंद्र शर्मा गुलेरी ने काव्यात्मक भाषा का संयोजन अपनी कहानी में करके कहानी के भीतर एक प्रकार से एक ऐसा प्रभाव भी बहाने की कोशिश की है, जिससे पाठक जुड़ सके, पाठक उसके भाव से तादाद में स्थापित कर सके। इस प्रकार गुलेरी जी ने, Usne Kaha Tha कहानी में अंग्रेज़ी के शब्द, उर्दू के शब्द, पंजाब में बोले जाने वाले पंजाबी भाषा के शब्द, अर्थात वहाँ के देशज शब्द इत्यादि शब्दों का इस्तेमाल उन्होंने अपनी कहानी के अंतर्गत किया है। अंत में कोई भी कहानी एक उद्देश्य के साथ लिखी जाती है। उद्देश्य का होना कहानी के लिए आवश्यक है, क्योंकि बगैर उद्देश्य के न तो कथानक तैयार हो सकता है, न कहानी की उपादेयता हमारे सामने आती है। चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने भी इस कहानी में एक उद्देश्य रखा है, और वह उद्देश्य है कि जिस लड़की से लहना सिंह बचपन में कुड़माई होने की बात करता है, जब कालांतर से उसी के सामने उसके पति और उसके बच्चे की रक्षा करने के लिए वो वचन देता है, तब एक प्रकार से हमारे सामने यह बात आती है कि प्रेम का अर्थ सिर्फ़ स्पर्श नहीं है। प्रेम का अर्थ सिर्फ़ शारीरिकता और मांसलता के संबंध से नहीं है। प्रेम का अर्थ वचन से है। प्रेम का अर्थ त्याग से है। प्रेम का अर्थ भावना से है। इस कहानी में भी कहानीकार चंद्र शर्मा गुलेरी ने प्रेम और त्याग के जो उच्च भाव है, उन भावों के बल पर इस कहानी का संयोजन किया है। और अंत में हम ये पाएँगे कि Usne Kaha Tha कहानी की शीर्षक की जो सार्थकता है, वो सार्थकता भी हमारे सामने आती है।
शीर्षक की सार्थकता का होना भी कहानी के लिए बहुत ज़रूरी है। यह नहीं कि कहानी कहीं और जा रही है, शीर्षक कहीं और जा रहा है। चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने Usne Kaha Tha कहानी को Usne Kaha Tha का शीर्षक दे करके उसे संपूर्ण रूप से इस शीर्षक को प्राणवान बनाया है और अंत में इस शीर्षक को इस तरीके से चरितार्थ किया है कि जिससे वो बचपन में कोड़ुमाई होती थी, हो गई कि बात करता है, वही उसको कहती है कि उसके पति और उसके बच्चे के प्राणों की रक्षा करना। तो Usne Kaha Tha, इसलिए लहना सिंह अपने प्राण गंवाकर उस अपने वचनों की रक्षा करता है। इस प्रकार हम देखते हैं कि इस कहानी में Usne Kaha Tha शीर्षक की सार्थकता भी प्राप्त होती है। कुल मिलाकर Usne Kaha Tha कहानी हिंदी कहानी साहित्य में एक सशक्त हस्ताक्षर के रूप में जानी जाएगी और अपने समय की यह कहानी जो आज हिंदी कहानी के जगत में मील का पत्थर बनी हुई है, वह कई कई कहानीकारों को कहानी रचना के लिए दिशाबोध कराती है, कराती रहेगी। यही इस कहानी का सिद्ध प्रयोजन है।